जय माता दी, क्योंकि maa durga आने वाली हैं हम सबके घर। हेलो माई करछी से कलम तक फैमिली, मैं हूँ रचना। कैसे हैं आप लोग? I hope and I wish कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और मेरे यहाँ घर से ले कर के कॉलोनी के कम्युनिटी हॉल तक नवरात्रि की तैयारी ज़ोर शोर से शुरू हो गई है। तो नवरात्रि की तैयारी घर से लेके कम्युनिटी हॉल तक क्या-क्या किया, आज की ब्लॉग में आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले नवरात्रि के लिए दुर्गा माँ की एक बड़ी सुंदर सी पेंटिंग बनाई रात को बैठ करके, पता नहीं ऐसी एक इच्छा हुई और फिर फिर मैंने इसकी पूरी डिटेल वीडियो चैनल के प्लेलिस्ट पे शेयर कर दी कि कैसे ड्रॉ करना है, कैसे कलर करना है। और फिर सुबह से शुरुआत हो गई नवरात्रि की तैयारी की। तैयारी में ऐसा कहा जाता है कि नवरात्रि में घर का हर एक कोना साफ़ सुथरा होना चाहिए, घर में कहीं भी गंदे कपड़े, गंदे चादर नहीं पड़े होने चाहिए, घर में कहीं भी डस्टबिन में कचरा नहीं होना चाहिए। तो मैंने सबसे पहले सुबह उठ करके घर के हर कमरे के डस्टबिन का कचरा इकट्ठा करके फेंक दिया। जितने गंदे कपड़े थे वॉशिंग मशीन में लगाया, उसको धुला और भगवान की दया से आज धूप भी अच्छी हो गई तो फटाफट से कपड़ों को फैला दिया। नवरात्रि के एक दिन पहले काम की लिस्ट काफ़ी लंबी होती है। हालांकि हम चाहें तो इंस्टॉलमेंट में काम कर सकते हैं, पर पता नहीं क्यों हम लेडीज़ की ये आदत होती है कि एकदम एक दिन पहले जब सब कुछ करो ना तो घर बहुत फ्रेश सा फील होता है और लगता है कि maa durga हमारे घर आने वाली हैं। तो आपके घर में दुर्गा माँ की आने की क्या-क्या तैयारियाँ हुई हैं नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इस ब्लॉग को बिना स्किप किए पूरी ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें house क्लीनिंग से लेकर के Deep cleaning, पूजा की तैयारी, पूजा रूम की सफाई, पूजा के बर्तनों को कैसे क्लीन करना है कि वो बहुत अच्छे से चमक जाए किस ट्रिक के साथ, खुद का फेशियल भी नवरात्रि से पहले कैसे घर में किचन इंग्रेडिएंट से कर सकते हैं, और कम्युनिटी हॉल में क्या-क्या तैयारियां हुई, बच्चों ने कैसे-कैसे पार्टिसिपेट किया और क्या-क्या बनाया, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो चलिए फिर नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। तो घर का कपड़ों की गंदगी को साफ़ करने के बाद मैं लग गई घर की सफाई करने में। यूँ तो संडे को हम सब डस्टिंग करते हैं, पर नवरात्रि से पहले जो डस्टिंग होती है वो थोड़ी डिटेल में होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि सारी डस्टिंग, सारी क्लीनिंग अगर हम अभी कर लेंगे तो फिर दिवाली में क्या करेंगे। परेशान मत होइए, दिवाली तक फिर आपका घर गंदा हो ही जाएगा, मेरा घर तो हो ही जाता है। तो सबसे पहले मैंने बालकनी से शुरू किया, बालकनी को सारा डस्ट क्लीन किया, सारी चीज़ें अच्छे से झाड़ दी और सिर्फ झाड़ा ही नहीं, मैंने सारी चीज़ें आज चेंज की हैं। जब हम दिवाली की सफाई करते हैं ना तो सारी चीज़ों को हटा हटा के झाड़ते हैं, जबकि नवरात्रि में इतना नहीं कर पाते हैं। जब हम दिवाली में सफाई करते हैं तो सारी चीज़ें नई नई बिछाते हैं, नए चादर, नए कुशन कवर और लेकिन और पर्दे उतार के पर्दे धुलते हैं, लेकिन नवरात्रि में इतना संभव नहीं हो पाता है। इसीलिए नवरात्रि में सारे पर्दे अच्छे से झाड़ देना और साथ ही साथ मैंने क्या किया, सारे फर्नीचर हटा करके, पलंग को छोड़ करके जितने भी टेबल थे, जितने भी ईजिली हटने वाले फर्नीचर थे, सबको हटा करके पूरा कचरा कोने-कोने से निकाल दिया, क्योंकि डेली बेसिस पर इतनी डिटेल में झाड़ू नहीं लग पाता और हमारे घर में कहीं ना कहीं कचरा रह ही जाता है। और टेंशन मत लीजिए, दिवाली तक वो कचरे फिर से इकट्ठे हो जाएंगे, तो दिवाली में आपको Deep cleaning करनी ही पड़ेगी, जैसे मुझे करनी पड़ेगी।
तो मैंने सुबह डस्टबिन वाला काम करने से पहले यही किया था कि घर के हर एक कोने से जितने कचड़े थे, पलंग के नीचे से, टेबल जितने मैट थे सबको हटा के ड्रेसिंग टेबल खिसका करके, स्टडी टेबल खिसकाया, प्रिंटर का टेबल खिसकाया, जो भी टेबल मुझसे ईजिली खिसक सकता था मैंने सबको खिसका के अच्छे से डीपली झाड़ू लगा दिया और पोछा लगाना छोड़ दिया था। पोछा लगाना क्यों छोड़ा था वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। ऐसा कहा जाता है वास्तु के हिसाब से कि जब कोई त्यौहार होता है तो त्यौहार से पहले अगर घर के पोछे के पानी में नमक डाल के पोछा लगाते हैं तो घर में से सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है। तो मैंने सोचा पहले डस्टिंग कर लूँ, सारे बेडशीट हटा लूँ। ड्राई डस्टिंग के बाद मैंने कोलिन से सारा कुछ चमकाया और सबसे लास्ट में पोछा लगाया नमक डाल के। मेरे ख्याल से ये नमक वाला टोटका आप भी ज़रूर मानते होंगे। देखिए सिंपल सा फंडा है, अगर हम जो चीज़ जानते हैं तो उसे फॉलो करना चाहिए अगर ईजिली हो सकता है। जो चीज़ नहीं जानते हैं तो कहते हैं ना भूल चूक सब माफ़, बस वही चीज़ मेरे साथ है। हालांकि आजकल जानकारी के इतने ज़्यादा सोर्स हो गए हैं कि इंसान कंफ्यूज हो जाए कि क्या करना चाहिए क्या नहीं। इसलिए जो चीज़ें बचपन से करते आए हैं वो ज़रूर करना चाहिए। जैसे कि हमारे यहाँ बचपन से ही नवरात्रि से पहले मेरी मम्मी ऐसे ही सफाई करती थी, घर के सारे कपड़े साफ़ करती थी, तो मेरी भी वैसी ही आदत हो गई। बाकी अगर हम इंस्टाग्राम, फेसबुक या सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे देखेंगे तो दस तरह के टोटके, दस तरह के नियम हमें पता चलेंगे, क्योंकि आजकल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी काफ़ी फास्ट हो गई है। अगर आप हर चीज़ को फॉलो करने की कोशिश करिएगा तो कोई एक चीज़ नहीं कर पाएगा, तो आपके मन में ये डाउट आ जाएगा कि हमने ये नहीं किया इसलिए हमारे साथ ऐसा बुरा हुआ। तो बेसिकली जितनी शक्ति उतनी भक्ति, जितना आप कर सकते हैं, जितने में आपको करने में अच्छा फील होता है उतना ही करिए। ये सब करके मुझे अच्छा फील होता है इसलिए मैं ये सब करती हूँ। फिर मैंने सारे कारपेट को नमक वाले पानी डाल करके बिल्कुल साफ़ कर दिया और फिर रचित के रूम की क्लीनिंग की बारी आई। हालांकि रचित के रूम की क्लीनिंग में रचित हमेशा मेरी हेल्प कराता है, लेकिन आप सोच रहे होंगे इस बार रचित कहाँ है, वो क्यों नहीं दिख रहा। तो रचित के पेपर अभी ख़त्म नहीं हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पेपर उसका मैथ का पेपर बचा हुआ है, तो मैंने सुबह उसको एक राउंड एक घंटे पढ़ा दिया और उसके बाद मैंने उसको सैम्पल पेपर दे दिया सॉल्व करने के लिए, ताकि मैं शांतिपूर्वक अपना सारा काम कर सकूँ। क्लीनिंग में सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है हमारे घर के फ्रिज का, क्योंकि डेली बेसिस पे हम इसमें जूठा रखते हैं। जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो नॉनवेज भी रखते हैं, अंडे रखते हैं। तो मेरी हमेशा से आदत रही है कि नवरात्रि शुरू होने से पहले Deep cleaning कर देती हूँ फ्रिज की। Deep cleaning अगेन मैं कहूँगी जो दिवाली में करते हैं ना, फ्रिज के एक एक पार्ट को निकाल के मांजते हैं, वो नहीं करती। फ्रिज को अच्छे से मैट निकाल के पोंछ लेती हूँ और मैट चेंज कर देती हूँ। जो भी सामान यूज़फुल नहीं है उसको हटा देती हूँ, जो एक्सपायरी है बटर वटर कुछ चीज़ें पड़े पड़े ख़राब हो जाती है वो सब हटा देती हूँ और नया मैट बिछा देती हूँ, साफ़ सुथरा मैट, क्योंकि हम व्रत रखने वाले होते हैं तो फ्रिज एकदम साफ़ होना चाहिए ताकि व्रत के सामान आप फ्रिज में रख सकें। तो बस इतना सही है, इसलिए मैंने फ्रिज को ऑफ नहीं किया, सीधे क्लीन कर लिया। आप व्रत के पहले फ्रिज को साफ़ करती हैं या नहीं, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको कोई भी चीज़ ऐसी लगती है जो मुझे करनी चाहिए तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं उसको ईज़िली कर सकती हूँ अगर, तो मैं ज़रूर फॉलो करूँगी। और हमेशा क्या होता है परिवार में, जब हम एक दूसरे को कुछ कुछ चीज़ें बताते हैं ना, तो हम लोग को एक दूसरे से नॉलेज मिलती है। और अगर उसको करने में कुछ भी ऐसा नहीं लगता है कि आप इजीली कर सकते हैं, तो उसे ज़रूर करना चाहिए। खैर, मैं फ्रिज को साफ़ करने के बाद मैं पहुंच गई दूसरे बेडरूम, फिर मैं पहुंची ड्राइंग रूम, फिर मैं पहुंची आगे का बालकनी। इस तरह से करके मैंने पूरे घर को क्लीन किया, सिर्फ पूजा रूम को छोड़ दिया। अब फिर आप सोचिएगा कि मैंने पूजा रूम को क्यों छोड़ दिया, क्योंकि नवरात्रि में तो सबसे इंपॉर्टेंट पूजा रूम होता है। चलिए वो भी मैं आपको ब्लॉग में आगे बताऊंगी। फिलहाल अभी तक आप ये ब्लॉग को देख रहे हैं, इसका मतलब कि आपको ब्लॉग अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल के सब्सक्राइब या फॉलो बटन को क्लिक कर लीजिए, क्योंकि कल से मैं मिलने वाली हूँ आपसे लाइव। लाइव इसलिए क्योंकि नवरात्रि के नौ दिन माता के भजन, कीर्तन, aarti, भोग, प्रसाद सब कुछ मैं आपको लाइव दिखाने वाली हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ कम्युनिटी हॉल में बहुत ही शानदार होता है माता की चौकी और बहुत अच्छा लगेगा अगर आप सब उससे जुड़िएगा और आप भी बहुत इंजॉय करिएगा। बहुत शक्ति मिलती है उस पूरे भजन को सुन करके। खैर, मैं कल लाइव आप लोगों का इंतज़ार करूँगी। सारा क्लीनिंग डस्टिंग सब करने के बाद मैंने दीवान खोला और दीवान यानी कि बेड बॉक्स से मैंने सारे धुले हुए बेडशीट्स निकाले, वो बेडशीट्स निकाले जो मैं रेगुलर बेसिस पे नहीं बिछाती हूँ, और उनको कुशन कवर्स निकाले, जितना भी चीज़ होता है ना सब कुछ चेंज किया। कुछ बेडशीट्स नहीं मिल गई जो गिफ्टेड थी, मैंने सोचा थोड़ी सी लालच आ गई, चलो इसी को बिछा लेते हैं, फिर लगा नहीं इसको रख देते हैं, दिवाली में बिछाएंगे, तो मैंने फिर वापस उसको रख दिया। और फिर जो बार बार बिछाती हूँ वही बेडशीट्स निकाले, क्योंकि मतलब सिर्फ धुले हुए होने से होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि नया बिछाएँ। तो सारे रूम के हिसाब से, थीम के हिसाब से, जो आपने देखा होगा मेरे घर का थीम है green and white, brown and white dining space का, गोल्डन एंड ब्लैक मेरा है ड्राइंग रूम का थीम, ब्लू एंड वाइट है मेरा सेकंड बेडरूम का, और रेनबो कलर थीम है रचित के रूम का। उसी थीम के अकॉर्डिंग मैंने बेडशीट्स ली हुई हैं, कुशन कवर लिए हुए हैं, वही पुराने कर्टन है जो मैं बार बार लगाती हूँ, वही पुराने चद्दर हैं, वही पुराने कुशन कवर हैं। बस मैं कमरों को चेंज करती रहती हूँ ताकि फील होता है कि हम कुछ एक नए जगह पे रह रहे हैं, क्योंकि इंटीरियर डेकोरेशन चेंज करना फ्लैट में थोड़ा मुश्किल हो जाता है। बेड अगर जिस तरह से एडजस्ट किया ना वैसे ही कर सकते, इसको चेंज नहीं कर सकते। टीवी जहाँ टंग गई है वही टंग सकती है, उसको चेंज नहीं कर सकते। इसलिए दिवाली वाली के टाइम में क्या होता है, आप सिर्फ कर्टन चेंज कर दो, इधर का कर्टन उधर कर दो ना, तो थोड़ा सा चेंज फील होता है। खैर दिवाली की जो ब्लॉग होगी ना वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, इसलिए आप उसे ज़रूर देखिएगा। अब अभी तक फिर से मैं कह रही हूँ, आप ये ब्लॉग को देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए कि क्या आप भी नवरात्रि की तैयारी ऐसे ही करते हैं। अब आता है सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा हमारा किचन, क्योंकि हम व्रत करते हैं तो हमारा किचन बहुत साफ़ सुथरा होना चाहिए। तो किचन में जो व्रत के डब्बे होते हैं वो मैं बिल्कुल अलग रखती हूँ, रेगुलर डब्बे नहीं यूज़ करती हूँ, और वो अलग कलर का है ताकि पहचानना आसान होता है। उन सारे डब्बों को मैंने रात में भिगो दिया था और सुबह उठते ही सारे डब्बों को धुल दिया। और इसके बाद मैं किचन की Deep cleaning में लग गई। और व्रत के बर्तन जो हैं वो मेरे यहाँ अलग हैं, व्रत में खाना बनाने वाले बर्तन, खाने वाले बर्तन, सब कुछ अलग हैं। चूँकि वो हमेशा से रखा हुआ रहता है, डेली यूज़ हो नहीं पाता है, तो मैंने उन सारे बर्तन को भी धुल करके बास्केट में अलग रख लिया था।
अब सिर्फ बचा था डस्टिंग और क्लीनिंग, तो मैंने डस्टिंग और क्लीनिंग कर ली और इसके बाद एक लंबी चौड़ी काम की लिस्ट बची हुई थी, इसलिए कोशिश कर रही थी कि थोड़ा फटाफट कर लूँ क्योंकि रचित को पढ़ाना भी बचा हुआ था। और ये सब करते करते मुझे बारह बज गया, तो आज की पूजा भी मिस हो गई। एक मैं आपको एक चीज़ शेयर करती हूँ, कई बार क्या होता है हम लेडीज़ का सुबह की पूजा मिस हो जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा काम की वजह से हम उतना कॉन्सेंट्रेट करके सुबह की पूजा नहीं कर पाते हैं, तो शाम को डिटेल में पूजा कर लेनी चाहिए। मैं यही करती हूँ, अगर सुबह मैं हड़बड़ी में पूजा करती हूँ तो शाम को मैं डिटेल में पूजा कर लेती हूँ, हाथ पैर मुँह धुल करके, और दिया बत्ती तो करते ही करते हैं। तो इससे क्या होता है, मन हल्का हो जाता है, ये वाली फीलिंग नहीं आती कि आज सुबह काम की वजह से सुबह वाली पूजा छूट गई। इसके बाद मैं नहा धो करके मैंने फिर सारे बेडशीट चेंज किए, बिना नहाए धोए नहीं किया, और सारे रूम में धुले धुले बेडशीट, धुले धुले कुशन कवर, सब कुछ मैट वैट सब कुछ साफ साफ, इतना हल्का फील हो रहा था ना। बेसिकली त्योहारों का मतलब ही यही है, त्योहारों में सफाई इसीलिए की जाती है ताकि आप इंगेज रहें, पॉजिटिव साइड में इंगेज रहें, ना कि दूसरों के घर में क्या चल रहा है इसमें इंगेज रहें। और साथ ही साथ सफाई रहने से आपके घर में पॉजिटिविटी आती है और मेरी लाइफ का मेन फोकस हमेशा से होता है पॉजिटिविटी। फिर मैंने दूसरे कमरे का बेडशीट चेंज किया और बिल्कुल मैं फटाफट स्पीड में कर रही थी क्योंकि मुझे कम्युनिटी हॉल भी जाना था, वहाँ भी आज कंपटीशन होने वाला था थाली डेकोरेशन का, रंगोली डेकोरेशन, dandiya का डेकोरेशन बच्चे करने वाले थे और उसको मुझे ज़रूर देखना था कि बच्चों ने क्या-क्या बनाया। बच्चों से भी कई बार इतनी सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं ना, ऐसा कुछ एज फैक्टर नहीं होता है कि बच्चे हमें नहीं सिखा सकते, हम काफ़ी बड़े हो गए, जैसे कि मैं फोर्टी, फोर्टी ईयर से ज़्यादा हो गई हूँ तो मुझे अब सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आजकल बच्चे इतने ज़्यादा टैलेंटेड हैं, इतना कुछ सीखने को मिलता है। कई बार तो रचित मुझे मैथ्स के ऐसे ट्रिक्स बताता है ना कि मुझे बहुत अच्छा फील होता है। अब बात रचित की हुई है और मेरी ब्लॉग में रचित ना आए ऐसा तो संभव नहीं है। तो बेसिकली जब मैं ये सारा काम कर रही थी तो रचित बहुत ही अच्छे से सैम्पल पेपर सॉल्व कर रहा था। ये सैम्पल पेपर स्कूल से बने हुए मिलते हैं और मैं इसे तब सॉल्व करने देती हूँ जब मैं उसे सारे चैप्टर्स पढ़ा देती हूँ, ताकि उसका कॉन्फिडेंस बना रहे कि उसने जो पढ़ा है वही क्वेश्चंस आए हैं। अगर हम पढ़ाने से पहले ही सॉल्व करा देंगे ना तो बच्चा जो है उसका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा। तो जब मैं दुर्गा जी की ड्राइंग बना रही थी उस दौरान रचित बना रहा था महात्मा गांधी की ड्राइंग, और आपको ये महात्मा गांधी की ड्राइंग कैसी लगी इसे ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट करके। फिलहाल रचित फुल कॉन्सेंट्रेटेड था और मैं भी अपने काम में फुल स्पीड में थी। और उसके बाद फटाफट से काम ख़त्म करके मैं लग गई रचित को पढ़ाने में, क्योंकि मैथ्स जो होता है ना वो रटने वाली चीज़ नहीं होती। मैथ में कंसेप्ट क्लियर करना बहुत ज़रूरी होता है और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मैक्सिमम प्रैक्टिस, क्योंकि मैथ में कॉन्सेंट्रेशन और स्पीड मैटर करता है और हर चीज़ की ट्रिक।
Navratri के पूजा की पूरी तैयारी तो हो गई, अब बस पूजा रूम की सफाई।
बची है और किचन में कुछ व्रत का चीज़ें अरेंज करनी है। फ़िलहाल मैं जा रही हूँ यहाँ पे कॉलोनी में, कम्युनिटी हॉल में। नवरात्रि के नौ दिन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होते हैं, भजन, कीर्तन सारी चीज़ होती है, वो मैं आपको डेली अपडेट ज़रूर करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा यादगार होता है वो। और आज से ये शुरू हुआ और आज बच्चों का कंपटीशन है, रंगोली मेकिंग का कंपटीशन, थाली डेकोरेशन, dandiya डेकोरेशन, तो वही मैं अभी देखने जा रही हूँ। और उसमें जो खास चीज़ें हैं मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी, इसलिए ब्लॉग को बिना स्किप किए पूरी ज़रूर देखिएगा। दिया बहुत सुंदर है भाई, दिया बनाई हो रेडीमेड है? तुम किस क्लास में बाबू?
तो मैं पहुँच गई कम्युनिटी हॉल। कम्युनिटी हॉल में छोटे-छोटे प्यारे प्यारे बच्चे रंगोली बना रहे थे।
आप किस क्लास में हो? आपका हो गया?
इतना खूबसूरत फूल और रंगों से और साथ ही दिया जला करके इन्होंने बनाया था। इसे कहते हैं, ये छोटे बच्चे जो है ना, ये एक्चुअली में माता के ही रूप हैं और इन्होंने जिस तरह से मेहनत करके बनाई वो सच में बड़ा अप्रिशिएट करने वाला था। और फिर कम्युनिटी हॉल जो पूरा हॉल है ना, उसको पूरा डेकोरेट किया गया है साड़ियों से। सारी लेडीज़ ने मिल करके, कहते हैं ना पूरी सोसाइटी जो होती है वो एक परिवार होता है, पूरा एक परिवार की तरह सारी लेडीज़ मिल करके डेकोरेट कर रही थी। सबके घर से साड़ियाँ, डेकोरेशन के सामान, किसी ने झूले लाए, किसी ने गमले लाए, किसी ने मटके लाए, मतलब सबका कंबाइंड जो होता है ना एफर्ट, वो इसमें दिख रहा था। और फिर एक बच्ची थी वो dandiya डेकोरेट कर रही थी, उससे भी मैंने सीखा dandiya डेकोरेट कैसे करते हैं। काफ़ी फिनिशिंग के साथ उसने dandiya डेकोरेट किया था।
चिपका के बनाई क्या?
और बेसिकली एक कंपटीशन की तरह ऑर्गेनाइज़ कराया गया था, लेकिन बच्चे इतने इन्वॉल्व थे कि वो कंपटीशन वाली भावना नहीं थी, सब एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करके बना रहे थे। और फिर जो माता के की पूरी तैयारी हुई है ना, माता का दरबार लगाया गया, वो बहुत खूबसूरत साड़ियों चुनरी से लगाया गया है। और कल से इसकी खूबसूरती और बढ़ जाएगी जब यहाँ पूजा पाठ शुरू हो जाएगा। इतनी सुंदर सुंदर लाल पीली साड़ियों से इसको सजाया गया है और सबने जिस तरह से मिलके सजाया है ना, वो सच में कहते हैं ना कि पूरी सोसाइटी एक परिवार की तरह होती है, वही वाली फीलिंग आई। इसीलिए कहना है ज़ोर से आपको सबको जय माता दी। और कल से हम सब लाइव मिलेंगे आपको भजन कीर्तन के साथ, aarti, भोग, सब कुछ आपको देखने मिलेगा लाइव और आप बहुत इंजॉय करिएगा। प्लीज़ मुझे ज़रूर ज्वाइन करिएगा। माता के बगल में रखा तुलसी जी का गमला, एक साइड इसमें लगाए गए हैं हनुमान जी, दूसरे साइड सरस्वती जी। और आपको पता है जब भोग लगाया जाता है तो सभी भगवान को अलग-अलग भोग लगाया जाता है और भोग लगाने की जो प्रक्रिया है वो इतनी अच्छी होती है यहाँ पर, मैं आपसे लाइव ज़रूर शेयर करूँगी। अभी ये डेकोरेशन कंप्लीट नहीं हुआ, सारे लोग लगे हुए थे डेकोरेशन करने में, लेकिन जितना हुआ था ना वही इतना सुंदर था कि मैं क्या बताऊँ। अब ये सब देख करके मुझे लग रहा था कि मुझे घर भी जा कर के घर पे भी पूजा की तैयारी करनी है। ये तीन लोग जो थे, उन्होंने ये जजेस थे, इन्होंने बच्चों के काम को अच्छे से, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, बच्चों ने अपना समझाया और इन लोगों ने भी बहुत अच्छे से अप्रिशिएट किया। तो कल माता के दरबार में आप सबका स्वागत है, ज़रूर आइएगा लाइव मुझे ज्वाइन करने शाम को चार से साढ़े चार के बीच में। आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो। इसके बाद मैं घर पहुंच गई और घर पहुंचते ही मुझे अपने घर की पूजा रूम की याद आ गई। मैंने फटाफट से पूजा रूम के कपड़े सारे धुल के रखे हुए थे।
और सारे कपड़ों को हटाया, सारी डस्टिंग की और सारे भगवान जी की फ़ोटो को साफ़ किया और फटाफट से सारे फ़ोटो लगाए। घर में जब भी हम नवरात्रि पूजा करते हैं ना तो आम के पत्ते की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। इसका एक साइंटिफिक रीज़न होता है, आम का पत्ता जो होता है ना, वो बैक्टीरिया किल करता है और घर के दरवाजे पे आम के पत्ते का तोरण इसीलिए लगाना चाहिए। तो अगर सुबह हड़बड़ी में आप तोरण ना भी बना पाएँ तो आम का जो पल्लो होता है ना, पूरा गुच्छा होता है, वो दरवाजे के दोनों तरफ टांग दें तो और पूजा रूम के दोनों तरफ टांग, तो वो भी एक तरह से तोरण का काम करता है। ये मैं हर साल नवरात्रि में करती हूँ। दूसरा, नवरात्रि के पहले कहा जाता है कि घर में, घर को शुद्ध करने के लिए पूरे घर में गंगा जल छिड़कना चाहिए, धूप जलाना चाहिए, ताकि घर में वातावरण शुद्ध हो जाए। ये भी मैं हर साल करती हूँ, इसलिए मैंने सोचा आपसे ज़रूर शेयर करूँ। तो ये जो माता की चुनरी है, ये हम लोग कहीं जाते हैं ना दर्शन करने, वहाँ से चुनरी खरीदते हैं और वही चुनरी मैं पूजा पे बिछाती हूँ। तो मैं हमेशा जो फुल चुनरी होती है ना दो मीटर की, वो ही खरीदती हूँ और वो क्या होता है, माता की चुनरी चढ़ाने में भी काम आ जाती है और पूजा पे उसका बिछा करके इस्तेमाल हो जाता है, बजाय ये कि वो बक्से में पैक रहे। और ये आसन मैंने अभी नया ख़रीदा है, नवरात्रि में नया आसन खरीदती हूँ, वेलवेट का बहुत सुंदर मिला था ये, एक सौ बीस रुपये का मिला, काफ़ी अच्छा था, वो मैंने बिछाया और पूजा रूम पूरा क्लीन कर दिया। जब पूजा रूम क्लीन किया तो पूजा रूम के बर्तन को कैसे छोड़ देते हैं, तो पूजा रूम का बर्तन रोज़ हम लोग काफ़ी हड़बड़ी में धुलते हैं तो चमक उसकी कम हो जाती है। तो जब भी कोई त्यौहार पड़ता है तो उसको डिटेल में धुलने के लिए आपको क्या करना है, एक कटोरी पानी लीजिए, उसमें विम लिक्विड डालिए और साथ ही साथ पीताम्बरी दो चम्मच और खाने वाला सोडा एक चम्मच और नींबू का टुकड़ा अगर हो तो नींबू के टुकड़े से इन बर्तन को रगड़िए। ये तांबा पीतल ये सब जो रखे रखे काला पड़ जाता है और डेली बेसिस पे इतने बर्तन यूज़ भी नहीं होते, लेकिन नवरात्रि में सब यूज़ हो जाते हैं। तो मैं सारे बर्तन को एक डलिए में कलेक्ट करके लेकर के आई और फिर मैंने इसको धुलना शुरू किया। इसे धुलने में आधा पौन घंटा मुझे लग गया, क्योंकि जब तक संतुष्टि ना हो ना कि पूरा साफ़ हो गया तब तक रगड़ते रहना। और ये इतना इफेक्टिव होता है ना, ये जो मैंने बनाया है, इसको आप भी ट्राई करिएगा। देखिए आधे मैं साइड धुल के दिखाती हूँ, ये चमक जाएगा अगर आप थोड़ा सा रगड़ोगे, और आधे साइड जो है वो तांबे का रंग काला पड़ गया है। तो तांबा और पीतल इससे बहुत तेज़ी से चमकता है। और पूजा में हमारे मैक्सिमम बर्तन जो होते हैं वो तांबे पीतल के होते हैं, स्टील के थोड़े कम ही होते हैं। तो देखिए ये एक साइड चमक गया और आधे साइड ये तांबा जो है वो काला ही है। तो इस तरह से करके मैंने सारे बर्तन धुल लिए। आप वैसे अपने पूजा के बर्तन किन चीज़ों से चमकाते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो मैं अगली बार मैं भी उसी से धुलूँगी। फ़िलहाल मैं लग पड़ी थी एक घंटे तक इन बर्तनों को चमकाने के लिए, क्योंकि जब हम अपने पूरे घर को इतना साफ़ रख सकते हैं तो भगवान जी को भोग लगने वाले बर्तन को क्यों ना चमकाएं। तो थोड़ी सी मेहनत तो लगती है, लेकिन इस मेहनत को जो मज़ा आता है ना वो अलग होता है।
और सारा अरेंजमेंट करने के बाद मैंने पूरे घर में गंगा जल छिड़क दिया। गंगा जल मैं अपने घर में हमेशा पूजा पे रखती हूँ एक गैलन में भर के। गंगा जल ख़त्म ना हो उसकी भी एक ट्रिक है, मैं आपको बताती हूँ। मैंने अपने घर में अपने बुज़ुर्गों से सीखा था कि जब गंगा जल आधा होने लगे तो उसमें प्लेन पानी मिला दीजिए। जब भी आधा उसमें प्लेन पानी मिला दीजिए तो वो गैलन कभी खाली नहीं होगा। गंगा जल का गैलन कभी खाली होना नहीं चाहिए। तो मैं क्या करती हूँ, जैसे एक लोटा निकालती हूँ गंगा जल तो एक लोटा प्लेन पानी उसमें मिला देती हूँ, तो मेरा गंगा जल का गैलन कभी खाली नहीं होता है। मेरे ख्याल से आपको भी ये ट्रिक ज़रूर पता होगी, पर मुझे लगा कि बताना चाहिए इसलिए मैंने बता दिया। और पूरे घर में धूप दिखा दिया और इससे घर में शुद्ध वाला जो माहौल होता है ना वो फील होने लगा। और शाम को जो दिया जलाती हूँ मैं बाहर, वो भी मैंने जलाया। और फिर बारी आ गई अगले काम की। और अगला काम सबसे इम्पॉर्टेंट है कि रचित को मैथ्स का फास्ट रिवीजन कराना। जिन जिन चीज़ों में वो फंस सकता है, जिन जिन रूल्स में, जिन जिन फार्मूलाज में वो फंस सकता है, उसका मैंने सोचा फटाफट से उससे फास्ट रिवीजन करा लूँ और कुछ कुछ क्वेश्चंस दे के थोड़ी सी प्रैक्टिस करा लूँ। तो ये पूजा पूरा करने में मुझे एक घंटे लग गए। और उसके बाद मैं अपने आप को कैसे छोड़ देती, त्यौहार है तो हम अपना भी तो ख्याल रखना होगा ना। मैंने सोचा था फेशियल कराऊंगी, पर क्या हुआ कि रचित की पढ़ाई और काम के कारण मैंने फेशियल नहीं कराया। तो मैंने घर में ही एक पूरे हफ्ते के लिए फेस पैक बना लिया। आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच चंदन पाउडर और साथ में आधा चम्मच नीम का पाउडर, क्योंकि आजकल थोड़े से फेस पे दाने निकल गए हैं मौसम चेंज होने की वजह से, तो नीम का पाउडर बहुत इफेक्टिव होता है दानों को ख़त्म करने के लिए। अब इन चार चीज़ों के अलावा इसमें मिलाएंगे थोड़ी सी फिटकरी, क्योंकि अगर दाने जाएंगे इनके असर से तो दानों का दाग पड़ सकता है। तो आपके चेहरे पे कोई भी ब्लैक स्पॉट है या आपकी स्किन एक टोन की नहीं है तो फिटकरी का इस्तेमाल, थोड़ा सा एक चुटकी पाउडर अगर फिटकरी का इस्तेमाल करते हैं तो चेहरे से दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। तो मैंने क्या किया, इस पर गुलाब जल रगड़ के डाल करके रगड़ के ही फिटकरी का इस्तेमाल कर लिया। ये फिटकरी का इस्तेमाल मैं रचित के लिए सुबह गार्गल का पानी करने बनाने के लिए भी करती हूँ, इसलिए एक फिटकरी का टुकड़ा हमेशा मेरे किचन के स्लैब पर रखा ही रहता है। बस इसमें फिटकरी डाला और फिर तीन चम्मच दही डाल दिया और थोड़ा सा गुलाब जल, और इसको मिक्स करके परमानेंट सात दिन के लिए मैंने इसको तैयार कर लिया। अब नवरात्रि के नौ दिन मैं इसको सुबह उठ करके ही लगा लूँगी या रात में सोने से पहले लगा लूँगी, ताकि पूरे नवरात्रि चेहरा भी चमकते रहे और माता का जब भजन कीर्तन होगा और लाइव मिलेंगे तो कुछ तो अंतर लगना चाहिए ना डेली बेसिस पे। तो बस इसको पूरे फेस पे अप्लाई करिएगा और दस पंद्रह मिनट छोड़ के खूब अच्छे से मसाज करके फेस को धुल लीजिएगा। अब आप मुझे बताइए कि आज की ब्लॉग में आपको सबसे अच्छा क्या लगा, स्किन केयर, पूजा से जुड़े टिप्स ट्रिक एंड जुगाड़, या फिर हमारी जो हमने तैयारी की है कम्युनिटी हॉल से लेकर के घर तक जो हमने नवरात्रि की तैयारी की है, और या रचित किससे जुड़ी जो भी बातें मैंने की एग्ज़ाम से रिलेटेड वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल के सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लीजिएगा ताकि कल से नवरात्रि के नौ दिन आप भजन, कीर्तन, आरती, भोग से पूरा लाइव जुड़े रहिए। तो चलिए फिर मिलेंगे कल से हम, तब तक के लिए बाय बाय।